So hello everyone, welcome back to my YouTube channel newTURN. Friends, I hope आप सब सेफ होंगे और आप सबकी NEET 2021 की प्रिपरेशन बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। तो देखो यार, इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स और न्यूज़ शेयर करने वाला हूँ NEET 2021 EXAM से रिलेटेड, साथ ही साथ कुछ सरप्राइजेस शेयर करने वाला हूँ यार, जिसे एग्जीक्यूट करने के बाद आप आराम से अपना नीट और जेई का स्कोर बहुत ज़्यादा बूस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना यार, बीच बीच में स्किप मत करो। अगर आप स्किप करोगे तो बहुत कुछ इंपॉर्टेंट आप मिस कर जाओगे। ओके, सो शुरू करते हैं अभी वीडियो को। वीडियो शुरू होने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ यार, अगर इस चैनल पे आप नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि नीट और जेई से रिलेटेड हर एक अपडेट, हर एक न्यूज़ सबसे पहले हम कवर करते हैं और सबसे ट्रू करते हैं यार। ठीक है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करो। करते हैं यार अभी वीडियो को। वीडियो में हम कौन सी चीज़ें देखने वाले हो मैं फिर से आपको बता देता हूँ, कौन कौन से अपडेट देखने वाले हो मैं फिर से बता देता हूँ आपको। पहले हम देखेंगे नीट के एप्लीकेशन डेट कब आने वाली है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे नीट का डेट कब आने वाली है, EXAM DATE. उसके बाद मैंने जो सरप्राइज लाया है आपके लिए वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसके बाद हम, अ, नीट ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन होगी उसके ऊपर चर्चा करेंगे। और आखिरी का टॉपिक रहेगा हमारा कि नीट, अ, एक बार होगी, दो बार होगी, चार बार होगी, वो भी फिक्स नहीं है यार, वो उसके लिए मैं आपको क्लैरिटी दे दूंगा। ओके, और ऐसा हम वीडियो खत्म करेंगे। तो पहली चीज़ के ऊपर बात कर लेते हैं यार हम एप्लीकेशन फॉर्म का। नीट का एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आएगा? तो देखो यार, इसकी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई, लेकिन मेरे जितने भी न्यूज़ सोर्सेस है हर बार ट्रू न्यूज़ देते हैं यार, प्रेडिक्शन ट्रू देते हैं, तो उनके हिसाब से आपका नीट का एप्लीकेशन फॉर्म 22 ऑफ फरवरी को आना चाहिए यार। 22 फरवरी से आपके नीट के एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तब से आपको सफिशिएंट टाइम मिलेगा, टेंशन मत लो यार उसके बारे में, आराम से आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए टाइम मिल जाएगा। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यार कि आपका नीट की डेट कब आएगी, ठीक है, और नीट की डेट क्या होगी। तो देखो यार, ये मान के चलो मैं जो बोल रहा हूँ वो आप रिकॉर्ड करके रखो या डाउनलोड करके रखो वीडियो को, वही होने वाला है। ओके, जो यूट्यूबर्स बोल रहे हैं कि नीट की डेट कभी भी आ सकती है, कुछ भी नहीं कह सकते हम यार, सही बात है, हम कुछ भी नहीं कह सकते, लेकिन जो प्रॉपर प्रेडिक्शन हम लगा सकते हैं यार, उसके हिसाब से हम हमारी पढ़ाई की स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। तो उसके हिसाब से मेरी टीम ने, अ, थोड़ा रिसर्च किया यार और कुछ न्यूज़ सोर्सेज से बात की, एनडीटीवी के न्यूज़ सोर्सेज से बात की, तो उन्होंने बोला है कि नीट की एग्जाम आपकी जो पहली एग्जाम होगी वो 30 जून के आसपास होगी यार, और जो दूसरी एग्जाम होगी वो 30 जुलाई के आसपास होगी। अगर दो एग्जाम होती है तो, तो दो एग्जाम होने के चांसेस कितने हैं वो भी हम वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा। ओके, तो हम बात करते हैं सरप्राइजेस के बारे में यार, जिसका जिक्र मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही कर दिया था और बहुत सारे बच्चे उसी के लिए वीडियो देख रहे होंगे। तो देखो यार, KartBucket करके एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे उन्होंने अपनी ऑनलाइन test series लॉन्च की है और ये test series the best test series है यार, क्योंकि मैंने इस test series को कंपेयर किया है इंडिया के टॉप test series से, ठीक है, जो आपको बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये चार्ज करते हैं test series का, उसके कंपेयर में मैंने इसको, आ, रखा तो ये test series मुझे बेस्ट लगी यार। बेस्ट क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन है जो आपको ओरिजिनल एग्जाम में फेस करने मिलते हैं। सेम नीट के भी वैसे ही और जेई के भी वैसे ही यार। अभी इस test series के मैं आपको कुछ फीचर्स बताता हूँ, मैं आपको थोड़ी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देता हूँ यार इस test series के बारे में। तो देखो यार, इन्होंने नीट के लिए 7 test series लॉन्च किए और जेई मेंस के लिए इन्होंने 2 test series लॉन्च किए। ओके, उन 7 test series में आपकी 3 test series रहेंगी यार इलेवंथ के चैप्टर्स के ऊपर। ओके, 3 test series रहेंगी आपकी ट्वेल्थ के चैप्टर्स के ऊपर और जो एक test series है वो रहेगी आपकी full length test series. Full length test series मतलब उसमें आपके इलेवंथ के भी चैप्टर्स सारे कवर होंगे और ट्वेल्थ के भी सारे चैप्टर्स उन पर कवर होंगे। वो टेस्ट ऐसी होगी यार जो आप नीट की एग्जाम फाइनल एग्जाम दोगे उसके पहले आपको एग्जैक्ट फीलिंग आ जाएगी कि नीट की एग्जाम के लिए कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं। ओके, सेम उन्होंने डिफिकल्टी लेवल भी मेंटेन की है जो नीट की एग्जाम में आते हैं, सेम तरीके के क्वेश्चंस उन्होंने लिए ताकि आपकी एक बेस्ट प्रैक्टिस हो जाए। सेम फॉर जेई आल्सो यार, जेई में भी उन्होंने उतनी ही कोशिश की है, उतनी ही मेहनत की है उन्होंने पेपर बनाने में। इंडिया के बेस्ट फैकल्टीज़ द्वारा उन्होंने ये पेपर बनाए। ओके, और मैं पर्सनली इन पेपर्स को देख चुका यार, बहुत ही मेहनत लगी है इन पेपर। आपको कुछ इसके एक्स्ट्रा फीचर्स बताता हूँ। एक्स्ट्रा फीचर्स में यार देखो यार, आपको जब आप ये टेस्ट दोगे तो वहाँ पे आपको अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स होंगे। ओके, मतलब आप कितनी भी बार दे सकते हो ये चीज़। उसके बाद आपकी इंस्टेंट मार्किंग होगी। इंस्टेंट मार्किंग मतलब जब भी आप पेपर दोगे उसके साथ ही आपकी मार्किंग हो जाएगी। ऐसा नहीं आपको दो तीन दिन वेट करना है, ऐसा भी कुछ नहीं यार। वहाँ पे आपको डिटेल सोल्यूशन बाद में प्रोवाइड किए जाएंगे टेस्ट पेपर के बाद में। ओके, और रिपोर्ट आपको जो जो जितने नंबर आए, कौन से क्वेश्चंस में कितने नंबर आए, आपको सारा कुछ प्रोवाइड कराने वाले हैं। साथ ही साथ आपको एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कराने वाले हैं। अगर आपने टेस्ट कंप्लीट की तो आपको ये सर्टिफिकेट भी KartBucket का प्रोवाइड कराने वाले हैं। ओके, एक चीज़ यार, अगर आप सेम test series किसी ऑनलाइन या ऑफलाइन कोचिंग में बाय करते हो तो ये test series आपको 15 से 20 गुना महंगे दाम में आपको बेची जाती है। ठीक है, उसी चीज़ को KartBucket ने बहुत ही सस्ते में और बहुत ही कंप्रेस्ड वे में आपको दिलवाई यार। तो ज़रूर इस चीज़ का फ़ायदा उठाओ, मौका है आपके पास यार, यही चीज़ सबके लिए भी अवेलेबल नहीं होती। ठीक है, आपके लिए अपॉर्चुनिटी मिली है तो आप इसे ज़रूर ग्रैब करो। ओके, और जो भी फीस होगी यार, थोड़ी बहुत फीस है इस test series की, उसमें भी अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हो newTURN 10 तो आपको फ्लैट 10% डिस्काउंट वहाँ पे मिल जाएगा। तो ज़रूर यूज़ करो यार और ज़रूर अपना स्कोर बूस्ट करो। ओके, हम अभी नेक्स्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं यार कि एग्जाम ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन होगी। तो देखो यार, इस चीज़ को मैंने पहले भी कवर कर रखा है मेरे बहुत सारे वीडियोस में, वही चीज़ मैं दोबारा बोलूँगा क्योंकि व्यूवर्स अलग होते हैं यार। ओके, तो जो सेम व्यूवर्स होंगे तो उनको ये चीज़ बोरिंग लगेगी, लेकिन जो नए व्यूवर्स हैं उनके लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यार कि GOVERNMENT ने एक सर्वे कंडक्ट किया था टेलीग्राम ट्विटर पे, तो उसमें पता चला यार कि मोस्ट ऑफ बच्चे एग्ज़ाम ऑनलाइन चाहते हैं। तो GOVERNMENT भी इसके बारे में सोच रहा है कि एग्ज़ाम ऑनलाइन ही कंडक्ट होनी चाहिए। तो मान के चलो अगर बच्चे चाहते हैं यार तो एग्ज़ाम ऑनलाइन ही होगी। ठीक है, मतलब बच्चों को पूछा है तो मतलब उनके दिमाग में भी कुछ चीज़ होगी ऑनलाइन के बारे में। ओके, नहीं तो ऐसे पूछते ही नहीं, उनको जो डिसीजन लेना होता है वो ले लेते हैं। ओके, ये हो गई ऑफलाइन ऑनलाइन के बारे में। ओके, बात करते हैं एग्जाम कितनी बार होगी। ठीक है, तो देखो यार, बहुत सारे सारे ही यूट्यूबर्स बोल रहे हैं कि एग्जाम दो बार होगी, दो बार होगी, एनडीटीवी ने कवर कर दी न्यूज़ दो बार होगी, लेकिन NTA की तरफ से ऑफिशियल साइट पे अपडेट नहीं आई है। तो आपको मतलब ये चीज़ होगी यार, दो बार ही एग्जाम होगी, मुझे भी लग रहा है पर्सनली, लेकिन ये डिसीजन NTA की तरफ से ऑफिशियली नहीं आया है। ठीक है, तो कभी भी चेंज कर सकती है NTA, दो बार की है, चार बार भी कर सकती है, जैसा जेई का किया था यार। जेई का पहले बोल रहे थे दो बार, फिर चार बार, फिर दो बार, फिर चार बार, ठीक है, ऐसा डिसाइड हुआ था। तो डिसीजन चेंज हो सकता है, लेकिन अभी तक के लिए जो न्यूज़ेस आ रही है तो उसके हिसाब से आपकी एग्जाम दो बार होगी। ओके, ये सारी चीज़ें थी यार आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करो यार वीडियो को, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस कर दो यार, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो डालूँ, जो भी अपडेट के बारे में वीडियो डालूँ तो आप तक जल्दी पहुँचे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार एक नई अपडेट के साथ, एक नई न्यूज़ के साथ, और KartBucket की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, तो ज़रूर आप उस चीज़ का अनुभव लो। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.